मैंने अभी अभी एक न्यूस देखी है और मैं इसी न्यूस के बारे में आपसे बात करना चाहता हूँ जो न्यूस आईए वो यह आईए डेली गवर्मेंट और जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वो केवल दिल्ली के रेजिदेंस के लिए होंगे यह अनौसमेंट किया है अभी अभी दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरिवाल जी ने और उन्होंने कहा है उन्होंने यह डिसेजन लेने के लिए जनता की राय मानगी थी और यह जनता का कहना है कि जो दिल्ली के सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वो केवल दिल्ली के रेजिदेंस का इलाज करें। अपने आप में कही न कहीं शायद ये सोच दिल्ली वालों के लिए अच्छी है, वो अपना इंटरस्ट देख रहे हैं। लेकिन इस न्यूस के कई सारे इंप्लिकेशन्स हैं। जो पॉल्टिकल और लीगल इंप्लिकेशन्स होंगे, वो तो अलग हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि ऐसी बाते करने से जो इंडिया की यूनिटी है, कहीना कहीं उसको डेंट पड़ेगा, कहीना कहीं एक गलत मेसेज जाएगा, और अगर हम इसी पैटर्न पे चले, तो इंडिया पूरा एक कैसे कहलाएगा, ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर दिखाने का, आप असलियत में कैसे हैं, अंदर से आप कितने स्ट्रॉंग हैं, आपकी humanitarian values कैसी हैं, ये question इस decision से बहुत important हो गया है, दिखिए जब समय अच्छा चलता है, उस समय तो कोई भी अच्छा बन सकता है, उस समय कोई भी जना अच्छे decision ले सकता है, लेकिन जब समय खराब होता है, specially अभी जो ये coronavirus चल रहा है, COVID-19 से देश ही नहीं पूरी दुनिया लड़ रही है, इस समय हम कैसे decision लेते हैं, हम humanity को और हमारे अलावा जितने और लोग हैं, हम इस समय उन्हें कैसे treat करते हैं, उनकी life को कितनी importance देते हैं, इस समय पता चलेगा कि हमारी values क्या ह हमारे character की integrity क्या है, अगर हम मुश्किलों से डर गए, घबरा गए और इस तरह के selfish decision देने लग गए, केवल अपने बारे में सोचने लग गए, तो जब चीजे ठीक हो जाएंगी, हम अपने आप से कैसे नजरे मिलाएंगे, हम कैसे कह पाएंगे कि मुश्किल के समय में हमने अच्छा काम किया, या जब कठिन समय था, तब भी हमने human values को sacrifice नहीं किया, मेरा आप सबसे यही अनुरोध है, this is my sincere request to all of you, कि इस type के decision, ना तो आप लेंगे, ना अपने political representatives को ऐसे decision लेने देंगे, India पूरा एक है, और इस समय तो बात India की भी नहीं है, इस समय तो बात world की भी है, अगर Delhi सेफ रहा, लेकिन पूरे भारत में कोरोणा सेलता रहा, तो Delhi भी ज़्यादा समय तक safe नहीं रह पाएंगा, और ये Delhi की बात नहीं है, ये किसी भी state को अगर ले लेंगे, उसके लिए true ह और जैसा कि आपने देखा, ये तो बात state की भी नहीं है, ये तो बात world की है, एक country से जो problem उठी, आज वो पूरे world में फैल गई है, तो इस type के decision लेना, कि कोई एक state केवल अपने लोग का खयाल रखेगा, क्या ये decision सही decision है? Please let me know. Thank you very much.